अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। Welcome to my channel food corner with Maryam. तो काफ़ी दिनों से मेरी वीडियो अपलोड नहीं हुई थी क्योंकि मैं थोड़ी सी बीमार हो गई थी मौसम चेंजिंग की वजह से। तो आज मैं न्यू रेसिपी लेके आई हूँ अपने व्यूवर्स के साथ। तो चलिए हम अपनी रेसिपी का स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है और बाउल में मैं तकरीबन डेढ़ कप के करीब पानी ऐड करूँगी क्योंकि आज हम बनाने जा रहे हैं chicken chilli dry restaurant style में। तो यहाँ पे अब मैं डालूँगी टोमेटो केचप तकरीबन दो खाने के चम्मच। बहुत ही मज़े की ये सॉस रेडी होती है, तो आपने एंड तक वीडियो को लाजमी वॉच करना है। तो यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ तकरीबन एक खाने का चम्मच सोया सॉस। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक स्पेशल सॉस जिसको कहते हैं हॉट सॉस। हॉट सॉस का ही मेन काम है। तो यहाँ पे पैकिंग खोलते खोलते थोड़ी सी हॉट सॉस गिर गई थी, तो मैं इसको साफ़ कर लूँगी। तो यहाँ पे अब मैं सॉस बिल्कुल रेडी करने जा रही हूँ, तो अब मैं इसको साफ़ कर लेती हूँ। और यहाँ पे अब मैं एंड पे डालूँगी काली मिर्च का पाउडर। ये सिर्फ आपने एक टीस्पून के करीब डालना है, ज़्यादा नहीं डालना। उसके बाद एक टीस्पून के करीब ही आपने लाल मिर्च का पाउडर डालना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा नमक, और नमक के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी साथ ही कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर इसकी जो सी सॉस है उसको थिक कर देगा, तो तकरीबन एक खाने का चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। तो अब मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। सॉस हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब हम चलेंगे चिकन की मैरिनेशन की तरफ। मैरिनेशन बहुत ही अच्छी हम तैयार करेंगे जिससे हमारा चिकन जो सा है वो बहुत ही सॉफ्ट होगा। तो चलिए अब हम चलते हैं मैरिनेशन की तरफ। तो यहाँ पे मैंने बोनलेस चिकन लिया है और बोनलेस चिकन को मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है और साथ ही मैंने एक अंडा ऐड कर दिया है। उसके साथ मैं एक टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च का पाउडर ऐड करूँगी और उसके साथ ही मैं थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी। नमक आपने थोड़ा ही ऐड करना है। उसके बाद मैं इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड करूँगी तकरीबन डेढ़ खाने का चम्मच, और डेढ़ खाने का चम्मच ही इसमें मैदा ऐड करूँगी। दोनों की क्वांटिटीज़ इक्वल होनी चाहिए, कम या ज़्यादा आपने बिल्कुल भी नहीं करना, वरना जो आपका चिकन है वो हार्ड बनेगा। तो चिकन को हमने सॉफ्ट बनाना है, इस वजह से आपने इसकी मैरिनेशन का ख़ास ख्याल रखना है। तो अब मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी और मिक्स करके तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी। मेरे पास टाइम नहीं था, इस वजह से मैं इसको फ़ौरन फ्राई कर रही हूँ। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे अब मैं चिकन फ्राई कर रही हूँ। तो अब हम इसकी सॉस रेडी करेंगे। तो यहाँ पे अब मैंने तकरीबन दो से तीन खाने का चम्मच ऑयल लिया है और उसमें मैंने लहसुन का पेस्ट ऐड किया है तकरीबन एक टीस्पून के करीब। अब मैं इसको हल्का सा सोते कर लूँगी ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। साथ ही मैंने आठ से दस हरी मिर्चें ली थी, मोटी वाली हरी मिर्चें हैं, बारीक बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी। इसको मैंने स्लाइसिस में लंबा लंबा कट कर लिया था और साथ ही अदरक मैंने डाला है लंबा लंबा कट करके जूलियन स्टाइल में।
मैं इसको हल्का सा बिल्कुल एक मिनट के लिए फ्राई कर दूंगी और फ्राई करने के बाद मैं इसमें फ्राई किया हुआ चिकन ऐड करूंगी। चिकन को भी आपने बिल्कुल भी नहीं ज़्यादा पकाना और ना ही आपने हरी मिर्च और अदरक को ज़्यादा पकाना है। तो अब मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी और साथ ही जो हमने सॉस बनाई थी, सॉस मैं इसमें ऐड कर दूँगी और अब मैं इसको पकने के लिए छोड़ दूँगी तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए। सॉस खुद ही थिक होती जाएगी क्योंकि हमने इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड किया था। अब मैं इसको ऐसे ही छोड़ देती हूँ। आज की जो सी हमारी रेसिपी है वो कॉम्बो रेसिपी है। आज हम नूडल्स और एग fried rice के साथ रेस्टोरेंट स्टाइल में chicken chilli dry बनाने जा रहे हैं। तो एंड तक आपने वीडियो को लाजमी वॉच करना है। तो यहाँ पे जो बचा हुआ थोड़ा सी हरी मिर्चें और अदरक थी वो मैंने बिल्कुल लास्ट में ऐड की हैं। चूल्हा मैंने यहाँ पे बंद कर दिया है। अब मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी और इसको मैं साइड पे रख दूँगी। तब तक हम चिकन के साथ जो हम fried rice बनाएंगे वो हम तैयार कर लेंगे। तो मैंने दो टेबल स्पून के करीब ऑयल लिया है, उसमें मैं गाजर और शिमला मिर्च ऐड करूँगी। बिल्कुल थोड़ी सी मैंने गाजर और शिमला मिर्च ली है और उसको बिल्कुल छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। इसको हम ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बिल्कुल लाइट सा ही फ्राई करेंगे, क्योंकि जब हम चाइनीज़ बना रहे होते हैं तो आपने जो भी उसमें वेजिटेबल्स ऐड करते हैं तो आपने उसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना, वरना वो सॉफ्ट हो जाएंगी और उसका फ्लेवर ज़रा भी अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पे अब मैंने एक चिकन क्यूब ऐड किया है। अगर आपके पास चिकन पाउडर है या आपके पास फ्रेश चिकन की यखनी पड़ी हुई है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो तकरीबन डेढ़ खाने के चम्मच मैंने इसमें सोया सॉस ऐड किया है और डेढ़ खाने का चम्मच ही इसमें चिली सॉस ऐड किया है। मैं इसको तकरीबन दो मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे पका लूँगी। मीडियम फ्लेम आपने बिल्कुल भी नहीं करनी, वरना जो आपकी वेजिटेबल्स हैं वो जल जाएंगी। तो यहाँ पे बॉयल किए हुए मेरे पास राइस थे, मैं इसमें राइस ऐड करूँगी और अब मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। सबसे पहले हम इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसको दम पे लगाएंगे। तो यहाँ पे जब मैंने चावल बॉयल किए थे तो मैंने तकरीबन इसकी एक कनी रखी थी ताकि जो हमारे राइस हैं वो बहुत परफेक्ट बने, बहुत ज़्यादा नरम ना हो। तो यहाँ पे अब मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद मैं इसको दम पे लगा दूँगी। तो हमारे fried rice बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही खिले खिले से लग रहे हैं। अब हम इसके साथ अपनी थर्ड रेसिपी स्टार्ट करेंगे जो है होममेड नूडल्स। तो नूडल्स के लिए भी मैंने वेजिटेबल ली हैं जिसमें गाजर और शिमला मिर्च है। उसको दो खाने के चम्मच ऑयल में मैं इसको हल्का सा फ्राई कर लूँगी, ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दी हैं गाजर और शिमला मिर्च। बिल्कुल लाइट सा इसको फ्राई करने के बाद मैं इसमें डालूँगी स्पैगेटी। स्पैगेटी को मैंने ऑलरेडी बॉयल करके रखा हुआ था। तो यहाँ पे स्पैगेटी को भी मैंने बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं किया क्योंकि हम इसको यहाँ पे मज़ीद पकाएंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल इसमें एक हल्की सी कनी है, मतलब 90 परसेंट ये कुक हुई हुई है और 10 परसेंट यहाँ पे हम इस स्टेज पे इसको कुक करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा सोया सॉस, उसके बाद मैं डालूँगी थोड़ा सा चिली सॉस।
बहुत ही मज़े के ही नूडल्स बनते हैं। इसमें चिकन हम बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी लाल मिर्च का पाउडर। आप इसकी बजाय काली मिर्च भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे स्पैगेटी थोड़ी सी स्पाइसी चाहिए थी, इस वजह से मैंने इसको लाल मिर्च के पाउडर में बनाया है। तो मैं इसको अब अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी और इसमें बिल्कुल एंड में एक वेजिटेबल रह गई थी। अब हम इसको सबसे एंड पे वो वाली वेजिटेबल ऐड करेंगे। तो यहाँ पे अब मैं बंद गोभी ऐड कर रही हूँ। मैंने स्लाइसिस में इसको लंबा लंबा कट कर दिया था। इसको हम बिल्कुल भी कुक नहीं करेंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पे बंद करके बंद गोभी ऐड की है, वरना ये थोड़ी सी सोगी हो जाएगी अगर हम इसको थोड़ा सा और पकाएंगे। तो अब मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। नूडल्स भी हमारे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो अब मैं आपको यहाँ पे सर्विंग करके दिखाऊंगी जो आज हमने रेसिपीज़ रेडी की हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा restaurant style chicken chilli dry with egg fried rice. Egg तो नहीं है लेकिन आप एग इसमें डाल भी सकते हैं और उसके साथ नूडल्स। बहुत ही मज़े की ये डिश है और मैंने इसको ट्राई किया था, ये बहुत ही मज़े का बना था सेम रेस्टोरेंट स्टाइल में। आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, इसी से ही मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचेगी। Thank you.